Hello my dear students, welcome to Dream Classes. फटाफट हमारे साथ सभी बच्चे कनेक्ट हो जाएंगे, जुड़ जाएंगे, लाइव आ जाएंगे। आज हम लोग बच्चों व्याकरण पढ़ेंगे। व्याकरण में जो हमारा टॉपिक है श्रुति संवेदनात्मक शब्द। हम ऐसे 30 ऑब्जेक्टिव आज क्लियर करने वाले हैं। आप कोई भी एग्जाम दे रहे हैं, ठीक है ना, कोई भी एग्जाम दीजिएगा तो आपके लिए बहुत ही ज़्यादा बेनिफिशियल रहेगा, बहुत ही अच्छा रहेगा। और यहाँ से क्वेश्चन बहुत सारा एग्जाम में आता है। <clears throat> चलिए हमारे साथ से बच्चे जुड़ जाएंगे। सभी को राम राम, जय श्री कृष्णा, राधे राधे। हमारे साथ कनेक्ट हो जाएंगे से बच्चे, बहुत बढ़िया, हमारे साथ से बच्चे जुड़ रहे हैं। चलिए से बच्चे कनेक्ट हो जाएंगे एक बार। सभी को इस छोटे से परिवार की ओर से बहुत सारा स्वागत है, welcome है सभी का। तो आइए हम लोग स्टार्ट करते हैं बच्चों। पहला क्वेश्चन आपके सामने ला रहे हैं, बिना देर के हम लोग स्टार्ट करेंगे। चलिए पहला सवाल आपके सामने है, बहुत ही बढ़िया सवाल है, हमें उम्मीद है कि आप अच्छे से जवाब देंगे। देखिए पहला सवाल कहता है कि जल बुद्धि वाला व्यक्ति, जल बुद्धि वाला व्यक्ति क्या कहलाता है। सिंपल सा सवाल है, बस सिंपल सा आपको जवाब भी देना है। जल बुद्धि वाला व्यक्ति क्या कहलाता है बच्चों? तो हमारा हो जाएगा, देखिए एक हमारा है मूर्ख है, चतुर है, आज्ञा है, एक हमारा इनमें से कोई नहीं है। आपने आपके सामने चार ऑप्शन रखा है, चारों में से आपको एक सटीक जवाब देना और सही जवाब देना है। क्या हो जाएगा राइट आंसर? देखिए जल बुद्धि वाला व्यक्ति हमारा क्या कहलाएगा बच्चों? मूर्ख कहलाएगा, ठीक है ना। सिंपल सा हमारा फंडा है, क्या हो जाएगा? मूर्ख हमारा करेक्ट आंसर हो जाएगा। ओके, अगला सवाल है हमारा दूसरा है स्मरण। स्मरण तथा विस्मरण करने वाली शक्ति क्या होती है? देखिए मनुष्य के पास में एक ऐसा शक्ति होता जिसे स्मरण कर सकता, विस्मरण भी कर सकता। नहीं कहता था, पहले के डेट में सुने होंगे कि तपस्या करने से भगवान को भी प्रकट कर लेता था इंसान, तो उसके अंदर वो शक्तियां थी, ठीक है ना। उसके अंदर क्या थी? एक शक्तियां थी ताकि वो भगवान को भी अपने सामने प्रकट कर दे। अभी के डेट में बिना खाए पिए तो इंसान दो ज्यादा नहीं, दो घंटे तो क्या, सॉरी हाँ दो दिन क्या, दो घंटा भी उससे नहीं रहा जाएगा। तो इसलिए जो हो गया अभी के डेट में स्मरण और विस्मरण जो शक्ति है वो खत्म हो गई, उतना अब नहीं रहा है, ठीक है ना। अभी का डेट में है पहले पेट पूजा, तब क्या है बच्चों, भगवान पूजा। नहीं देखिए हमारा हो जाएगा मन हो जाएगा, चित्त हो जाएगा, स्मृति हो जाएगा बाबू, इनमें से कोई नहीं होगा। छाप दीजिए, आपने चार ऑप्शन रखा आपके सामने, चारों में से हमारा राइट आंसर क्या हो जाएगा बच्चों? दूसरा सवाल है, बहुत ही बढ़िया सवाल है बाबू। देखिए हमारा हो जाएगा स्मरण तथा विस्मरण करने वाली शक्ति हमारा क्या कहलाती है बच्चों? चित्त कहलाती है, ठीक है ना। क्या बाबू? चित्त हमारा बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा बच्चों।
अगला क्वेश्चन आपके सामने है, तीसरा नंबर कहता है किसी कार्य में सफलता प्राप्त होने की पूर्ण आशा होने पर, कोई भी अगर हम कार्य करें, ठीक है ना, अगर हमें लग रहा है कि नहीं हमारा जो सफलता है पूर्ण हो जाएगा, ठीक है ना, तो होने वाले उसके मानसिक सुख को हम क्या कहेंगे, वो कैसा अनुभव करेगा। अगर हमने अभी मैट्रिक का एग्जाम दिया, इंटर का एग्जाम दिया, ठीक है, हमें ऐसा अनुभव हो रहा है कि बाबू हम 400 प्लस कर जाएंगे, नहीं, घर में अगर दो चार भाई बहन हो तो उसके पास में अगर हम बोलते हैं कि हम तो 400 प्लस ले आएंगे नंबर, हम क्या करेंगे, 400 प्लस हम लोग नंबर ले आएंगे, तो वो उसके अंदर क्या अनुभव हो रहा है, उसके अंदर क्या खुशी हो रहा, आमोद होगा, प्रसन्नता होगा, उल्लास होगा, इनमें से कोई नहीं होगा, बताइएगा। तीसरा नंबर सवाल है, बहुत ही बढ़िया सवाल है बच्चों। देखिए हाँ जी, तीसरे नंबर क्वेश्चन का हमारा राइट आंसर हो जाएगा, जो भी बच्चे हमारे साथ, उसे क्या होगा, उल्लास होगा, ठीक है ना, क्योंकि वो उल्लास होगा उसके पास में, वो अंदर से उल्लासपूर्ण है, तो राइट आंसर क्या हो जाएगा, ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा, ठीक है। चौथा सवाल है, भय के कारण होने वाली वेदना क्या कहलाती है। मान लीजिए आप एक सुनसान जगह से गुजर रहे हो, ठीक है ना, रात का समय है, आप कोई सुनसान गली या कोई सुनसान जगह से गुजर रहे हैं, तो आपके अंदर क्या अनुभव होगा, आतंक का होगा, पश्चाताप का होगा, त्रास का होगा, इनमें से कोई नहीं होगा। छाप दीजिए, भय के कारण होने वाली वेदना क्या कहलाएगी, छाप दीजिएगा। चौथा नंबर क्वेश्चन है। देखिए बच्चों, भय के जो उसके अंदर क्या होगा, अंदर त्रास आएगा, नहीं क्या होगा, त्रास होगा, तो राइट आंसर हम लोग क्या करेंगे बच्चों, बी को टिक करेंगे, ठीक है ना, ऑप्शन नंबर बी को टिक करेंगे और बिल्कुल अच्छे ढंग से आगे बढ़ेंगे। My dear students, clear है सभी का? चलिए I hope clear होगा। ऑप्शन नंबर बी हमारा राइट आंसर हो जाएगा बच्चों। अगला सवाल है पांचवा नंबर, आ, अनुभव शून्य व्यक्ति क्या कहलाता है, जिसके पास कोई अनुभव ना हो, ठीक है ना, बिल्कुल शून्य, जीरो बटा जीरो, जीरो बटा सन्नाटा जिसको हम लोग कहते हैं, जीरो बटा जीरो उसके पास अनुभव है, ठीक है ना, कोई अनुभव नहीं है, क्या कहलाएगा, अज्ञानी कहलाएगा, अनुभवी या अनभिज्ञ या इनमें से कोई नहीं। छाप दीजिए बच्चों, पांचवा का हमारा राइट आंसर क्या हो जाएगा बाबू? <coughs> देखिए ये हमारा क्या कहलाएगा, ना ही ये अज्ञानी होगा, नहीं अनुभवी होगा, ये क्या होगा बच्चों, अनभिज्ञ हो जाएगा बाबू, ठीक है ना, क्या हो जाएगा, ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा अनभिज्ञ। जो बच्चे हमारे साथ वी को, आ, वी को टिक किए बहुत ही बढ़िया, ठीक है ना। आगे हमारा है छठा सवाल, कहता है एक प्राण दो देही, प्राण एक ही है बच्चों, प्राण एक ही है, दो देही है, ठीक है ना। जैसे में आप ले लीजिए, पत्नी को ले लीजिए, एक पति को ले लीजिए, ठीक है ना, पति पत्नी का एक ऐसा प्यार होता है, ठीक है ना, पति पत्नी का एक ऐसा अजूबा रिश्ता होता है, आ, प्राण एक है, ठीक है, सॉरी, देह जो नहीं कि शरीर कितना है बच्चों, दो दिख रहा है यहाँ पे, नहीं, प्राण लेकिन एक ही रहता, लेकिन हर पति पत्नी में ऐसा नहीं मिलेगा आपको, ठीक है। राइट आंसर हमारा हो जाएगा, जो बच्चे हमारे साथ छठे नंबर क्वेश्चन का हाँ बाबू सखा हो जाएगा, नहीं क्या हो जाएगा? सखा हो जाएगा। देखिए ऑप्शन हमारा है सखा होगा, मित्र होगा, सहोदर हो जाएगा, या इनमें से कोई नहीं। तो इसमें देखिए सखा, सखा हमारा एक शुद्ध है, ठीक है ना, हम लोग देखिए मित्र भी कह सकते हैं, ठीक है ना, सखा भी कह सकते हैं। सखा जो हो गया बिल्कुल जो एकदम क्लोजली है, नहीं जो हमारा अपना है, बिल्कुल जो क्लोजली जो रहेगा वही हमारा सखा कहलाएगा। वैसे में दूसरा नंबर पे मित्र आता है, ठीक है ना, जो सुख दुख बांटने वाला हो, ठीक है ना, जिसके, जिससे हम अपने सुख दुख को बांट सकें, अपनी भावना को हम वहां प्रकट कर सके, वो हमारा क्या हो गया? मित्र हो गया। लेकिन सखा हमारा ऐसा होता है कि नहीं कहता साथ जीना साथ मरना, वो हमारा क्या होता है? सखा होता है। तो हमारे छठा, छठे क्वेश्चन का right answer option number A हो जाएगा। सातवां देखिएगा, सातवां हमारा है बच्चों <coughs> संसार में कठिनता से प्राप्त होने वाला पदार्थ। संसार में अगर कठिनता से प्राप्त होने वाला जो पदार्थ है हमारा क्या कहलाएगा बच्चों? असाधारण हो जाएगा, अलौकिक होगा, कठिन हो जाएगा, इनमें से कोई नहीं। छाप दीजिए, बहुत ही बढ़िया सवाल है, एग्जाम में ज्यादातर छपने वाला सवाल है बच्चों। यहां से क्वेश्चन डायरेक्ट एग्जाम में आएगा, ठीक है ना, आपसे पूछ कर नहीं आएगा कि हम आने वाले हैं, डायरेक्ट आएगा जी। तो देखिए हमारा हो जाएगा सातवें नंबर क्वेश्चन का जो बच्चे हमारे देखिए संसार में कठिनता से प्राप्त होने वाला पदार्थ क्या होता है बच्चों? अलौकिक होता है, नहीं क्या होता है बच्चों? अलौकिक होता है। अगर आप कोई चीज का प्रिपरेशन करो, तैयारी कर रहे हो, ठीक है, अगर आप कोई भी चीज का तैयारी करो, चाहे आप आ, कोई भी नौकरी का ले लीजिए, ठीक है ना, सिंपल सा उदाहरण है, कोई भी नौकरी का ले लीजिए, अगर तैयारी बहुत ही बढ़िया है, अगर बेहतरीन है बच्चों, अगर पांच साल हम मेहनत किया, छठे साल में हमने भाई नौकरी ले लिया, ठीक है ना, तो वो क्या होता है, एक अलौकिक होता है। नहीं, उस समय हमारा जो उत्साह रहता है डबल रहता है, हमारा फैमिली, हमारा परिवार जो भी है, उनका जो उल्लास रहता है वो डबल रहता है हमसे, नहीं तो वही हमारा क्या हो जाएगा, अलौकिक हो जाएगा बच्चों, ठीक है ना। राइट आंसर हम लोग क्या करेंगे, ऑप्शन नंबर ए को टिक करेंगे। क्लियर है? चलिए अब देखेंगे हम लोग सातवें नंबर को, सॉरी आठवें नंबर देखेंगे। कर्तव्य का निश्चय करने वाली वृत्ति क्या कहलाएगी? जो आपका कर्तव्य है अगर आप उस पर अडिग हैं, क्या है, आप उस पर अडिग हैं, बिल्कुल निश्चित हैं, ठीक है ना, निश्चय कर रहे हैं कि भाई ये चीज हम कर देंगे तो भाई कर देंगे, नहीं तो हमारा क्या हो जाएगा यहाँ पे, चालाकी होगा बच्चों, विवेक होगा, बुद्धि होगा, इनमें से कोई नहीं। बच्चों चार ऑप्शन है, चारों में से आपको क्लियर करना बाबू। हाँ देखिए, कर्तव्य का निश्चय करने वाली वृत्ति हमारा चालाकी कहलाता है। क्या कहलाता है बच्चों? चालाकी कहलाता है। राइट आंसर हमारा क्या हो जाएगा? चालाकी हमारा बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा। ऑप्शन नंबर एक को टिक कीजिएगा। अगला सवाल है नौवा, किसी नियम बंधन आदि की परवाह ना करने वाला व्यक्ति क्या? देखिए आपको एक ऐसा व्यक्ति मिलेगा, आपके संगत में ही मिलेगा, वो बोलेगा दूर छोड़ दें, कोची फलनमा हम मानबे चिलनमा मानबे नहीं, चली कमक। अगर कोई बगल वाले, आपके घर के बगल वाले व्यक्ति का एक बगीचा हो, ठीक है ना, उस बगीचे में आम का पेड़ हो, ठीक है, उसमें चार पका हुआ आम लटका रहे, तो अगर चार व्यक्ति अगर वहां से गुजर रहा है, ठीक है ना, तीन व्यक्ति अच्छा भी हो, ठीक है ना, एक व्यक्ति आपको ऐसा मिलेगा जो कुछ ना मानने वाला मिलेगा, ठीक है ना, चलन फलनमा की बिगाड़ते दो आम खाइए जीवित की करते गिल जीते थोड़े। तो वहां पे जो आपका हो गया, जो व्यक्ति देखिए किसी नियम बंधन आदि की परवाह ना करने वाला व्यक्ति, ठीक है ना, वो क्या कहलाएगा? छाप दीजिए नौ नंबर क्वेश्चन बच्चों। देखिए बाबू वो क्या कहलाता? बागी कहलाता। नहीं देखिए बागी, अब देखिए एक शब्द बागी आ गया तो उससे हम लोग थोड़ा सा जान लेते हैं कि बागी क्या है। नहीं आ, बागी हो गया, जंगल उंगल में कभी आप जाइएगा, ठीक है ना, तो बागी एक इंसान ही होता है, ठीक है ना, बागी इंसान ही होता है, बागी उसे बनना पड़ता है, ठीक है ना, बागी उसे बनना पड़ता है। बागी कब बनेगा? जब उस पर कोई अत्याचार कर रहा हो, जब उस पर बहुत सारा अत्याचार वो सह रहा है, बहुत सारा अत्याचार उस पर हो रहा है, ठीक है ना, तो मजबूरन उसे बागी बनना पड़ता है, ठीक है ना। क्या बनना पड़ता है बच्चों? बागी बनना पड़ता है। एक बंदूक उठाएगा, ठीक है ना, और एक ग्रुप में शामिल हो जाएगा, ठीक है ना, और फिर जानते हैं कि भाई शामिल हो गया तो उसे क्या क्या काम है नहीं है, वो तो खुद उसे जिसे यानी कि पता ही होगा, ठीक है। तो क्या हो जाएगा बच्चों? बागी हो जाएगा, ठीक है ना, क्योंकि वो कोई भी जब बागी वो बन जाएगा तो कोई नियम कानून या कुछ भी उसके सामने आ जाए वो किसी का परवाह नहीं करता, ठीक है ना, चाहे उसके सामने एसपी रहे, डीएसपी कुछ भी रहे, वो जब भी चाहेगा वो खत्म कर सकता किसी को। बागी एक हमारा ऐसा होता, किसी को लूट लिया, आज उसका घर लूट लिया, परसों उसका घर लूट लिया, ठीक है ना, रास्ते में छेक के किसी का सामान छीन लिया, वो बागी होता। लेकिन हाँ, बागी होता वही जो उसको सताया रहेगा उसी को ठेस पहुंचाएगा, ठीक है ना, जो उसको दिक्कत पहुंचाएगा उसी को भी दिक्कत पहुंचाएगा। तो हमारा हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा बच्चों। दसवां देखिएगा, अपनी विशेषताओं का वास्तविक ज्ञान। अपनी विशेषताओं का, अगर आपके अंदर कोई विशेषता हो, ठीक है ना, और विशेषता हो और आपको यकीन हो कि हमारा इसमें बहुत ही अच्छा ज्ञान है, तो आपके अंदर जो भी वृत्ति है क्या कहलाएगा? विशेषज्ञ, आत्मज्ञान, गौरव, या इनमें से कोई नहीं। छाप दीजिए बच्चों। और दसवां नंबर क्वेश्चन है, बहुत ही बढ़िया है बच्चों। देखिए अगर आपके अंदर विशेषताओं का वास्तविक ज्ञान हो तो क्या कहलाएगा? विशेषज्ञ कहलाएगा। क्या कहलाएगा बच्चों? विशेषज्ञ। बिल्कुल करेक्ट आंसर हमारा है। ओके, अगला है ग्यारहवां, अपने आप को पूज्य समझना। अपने आप को पूज्य समझना नहीं, जैसे देखिएगा अपने आप को पूज्य समझना का मतलब क्या होगा? मान होगा, ज्ञान होगा, अहंकार होगा, इनमें से कोई नहीं। छाप दीजिए बच्चों, ग्यारहवां नंबर क्वेश्चन है बाबू, ग्यारहवां नंबर सवाल है, बहुत ही बढ़िया है। देखिए अपने आप को पूज्य समझना नहीं कि क्या हो जाएगा बच्चों?
मान, मान रखना नहीं, क्या होगा? मान रखना हमारा राइट आंसर हो जाएगा। <coughs> बारहवां देखिएगा, किसी चीज का अल्पीकरण, कोई भी अगर चीज हम उसे अल्पीकरण करें तो क्या कहलाएगा? छिनता हो जाएगा, कटाव हो जाएगा, भंगुरता हो जाएगा, इनमें से कोई हो जाएगा। छाप दीजिए, चार ऑप्शन है बच्चों। देखिए बारहवां नंबर क्वेश्चन जो हमारा है, किसी चीज का अल्पीकरण करना हमारा छिन्नता होगा। क्या हो जाएगा? छिन्नता। अगला है तेरहवां, प्राप्त वस्तु को सब कुछ मान लेना। अगर आप किसी भी चीज को प्राप्त कर लिए, ठीक है ना, कोई भी वस्तु को अगर प्राप्त कर लिए, मान लीजिए ये हमने एक फोन ले लिया, ठीक है ना, ये हमने एक फोन ले लिया, हम इसी को अपना माए बाप जो भी है सब कुछ इसी को समझने लगे, तो आप मान चुके हैं कि सब कुछ हमारा यही है। क्या है ये जो फोन है, फोन ही हमारा सब कुछ है। तो उसमें हमारा क्या हो जाएगा बच्चों? आ, संतोष आप कर रहे हैं या समाधान कर रहे हैं या आप पर्याप्त हो चुके हैं या इनमें से कोई नहीं। छाप दीजिए, बहुत ही बढ़िया सवाल है। चलिए देखिए हमारा क्या हो जाएगा, संतोष आप कर रहे हैं, नहीं भाई सब कुछ हम इसी, हमारा ही है, ये है सब जो है, जो भी है हमारा सब यही है, हमने मान चुके हैं। तो राइट आंसर हमारा क्या हो जाएगा? संतोष हो जाएगा बच्चों। चौदहवां देखिएगा, धर्म तथा कलाओं के अनुशीलन से प्राप्त होने वाला स्थायी एवं गंभीर सुख क्या कहलाता है? आनंद कहलाएगा, सुख कहलाएगा, विश्राम कहलाएगा या इनमें से कोई नहीं। चार ऑप्शन है, चारों में से छाप दीजिए, राइट आंसर हमारा क्या हो जाएगा बच्चों? चौदहवां नंबर सवाल है। देखिए बाबू, धर्म तथा कलाओं से अनुशीलन प्राप्त होने वाले स्थायी गंभीरता को हम लोग आनंद कहते हैं, ठीक है ना। मान लीजिए, हम्म, समझना आपको यहाँ पे पड़ेगा बच्चों, ठीक है ना। देखिए हमने कोई पद पे, हम कोई पद ग्रहण कर लिए, ठीक है ना, हमने कोई पद ग्रहण किया, काम भी किया, पैसा भी हमने कमाया, ठीक है ना। तो आप देखिएगा, अगर कोई चीज, अगर हम बहुत ही बढ़िया पोस्ट पे हैं, अगर कुछ हम लोग अच्छे पैसे आ, उसे अर्जित करें, तो हम लोग देखिए वहां पे वहां हमें आनंद मिलता है, ठीक है ना। अगर कोई भी काम आप कर रहे हो, ठीक है ना, अगर कोई काम आप कर रहे हो उसका आपको फुल टू फुल पेमेंट मिल रहा है, ठीक है ना, अच्छे पैसे मिल रहा है, तो आप अंदर से आनंद महसूस करते हैं। तो राइट आंसर क्या हो जाएगा बच्चों? आनंद हो जाएगा। पंद्रहवां है, धर्म तथा कलाओं के अनुशीलन से प्राप्त क्षणिक तथा तीव्र मानसिक सुख को क्या कहते हैं बच्चों? आत्मानंद कहते हैं, आहार कहते हैं, प्रमोद कहते हैं, इनमें से कोई नहीं। बब्बू छाप दीजिएगा, पंद्रहवें नंबर क्वेश्चन बहुत ही बढ़िया है। देखिए हमारा हो जाएगा बच्चों आहार हो जाएगा, ठीक है बच्चों, क्या हो जाएगा? आहार। अगला है सोलहवां, गुप्त रीति से किसी विषय के प्रति कर्तव्य का निर्धारण करना क्या कहलाएगा बाबू? आ, मान मंत्रणा कहलाएगा, परामर्श कहलाएगा, विचार कहलाएगा या इनमें से कोई नहीं। चार ऑप्शन है, चारों में से आंसर देना है आपको।
सोलहवां नंबर क्वेश्चन है, बहुत ही बढ़िया सवाल है। देखिए ये हमारा हो जाएगा मंत्रणा हो जाएगा, ठीक है ना। गुप्त रूप से क्या कहते हैं जी, मंत्रे ने पढ़ते हैं, मने मने खाली ठोर पुटुर पुटुर करेगा नहीं, तो राइट आंसर हो जाएगा हमारा ऑप्शन नंबर ए। <coughs> गाली दे रहे हैं क्या करें पता भी नहीं चलेगा, ठीक है ना, लेकिन मंत्र तो वहां चालू है अंदर ही अंदर। कोई भी अगर परिणाम, कोई परिणाम को पूर्ण रूप से विचार करके उस पर एक से अधिक व्यक्तियों द्वारा व्यक्त मत क्या कहलाता आपका बच्चों, ठीक है ना। परामर्श कहलाता है, युक्ति कहलाता है या मंत्रणा कहलाता है, या इनमें से कोई नहीं। छाप दीजिएगा, हमने चार ऑप्शन आपको दिया है, चारों में से राइट आंसर क्या हो जाएगा बच्चों। और सवाल है सत्रहवां नंबर है, बहुत ही बढ़िया सवाल है बच्चों, बहुत ही अच्छा। देखिए युक्ति कहलाता नहीं, अगर देखिएगा आप में कितना भी बल हो, ठीक है ना, आप में कितना भी ऊर्जा हो, अगर आपके अंदर युक्ति नहीं रहेगा तो आप किसी को भी नहीं पछाड़ पाइएगा, ठीक है ना। तो देखिए अच्छे मनुष्य और सच्चे मनुष्य से आपको देखिए एक अनुभवशील होता कि उसके अंदर एक युक्ति है, ठीक है ना, किसी को भी वो पराजित कर सकता अपने युक्ति के अंदर, अपने साहस से कर सकता है बच्चों, ठीक है। अगला है अठारहवां नंबर कि विभिन्न कारणों से टूटे फूटे शब्द में कथन को हम लोग क्या कहते हैं, आलाप कहते हैं, विलाप, प्रलाप या इनमें से कोई नहीं। चार ऑप्शन है बच्चों, चारों में से छापना है बाबू। राइट आंसर क्या हो जाएगा अठारहवां नंबर, बहुत ही बढ़िया सवाल। देखिए अलाप होगा, ठीक है ना, क्या हो जाएगा बच्चों, ऑप्शन नंबर ए हमारा राइट आंसर हो जाएगा अलाप। <coughs> हाँ उन्नीसवां नंबर क्वेश्चन देखिएगा आपका क्या कह रहा है, बहुत ही बढ़िया सवाल है, पहले पढ़िएगा उसके बाद उत्तर दीजिएगा। दूसरे के दुख में, दूसरे के दुख से उत्पन्न हुआ क्या कहलाएगा बच्चों, दया, करुणा, विपदा या इनमें से कोई नहीं। छाप दीजिएगा, बहुत ही बढ़िया सवाल है बच्चों। उन्नीसवां नंबर है देखिएगा, दया होता नहीं, दूसरे के दुख से उत्पन्न दुख क्या होता है, दया होता है। अगला है ट्वेंटी, शारीरिक तथा मानसिक कारणों से उत्पन्न सुखद आनंद, आनंदा, हाँ आनंद अनुभूति की अभिव्यक्ति क्या कहलाता है, पुलक कहलाएगा, आहाद या रोमांच बच्चों, या इनमें से कोई नहीं। बहुत ही बढ़िया सवाल है ट्वेंटी।
ट्वेंटी नंबर क्वेश्चन देखिए हमारा क्या होता है, पुलक होगा बाबू, ठीक है ना, क्या हो जाएगा जी, पुलक हमारा बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा। जो बच्चे हमारे साथ ऑप्शन नंबर ए को टिक किया है भाई बहुत बढ़िया, ठीक है ना, यकीन मानिएगा अच्छा है। इक्कीसवां है, किसी की उन्नति देखकर उससे अधिक उन्नति करने की इच्छा रखने वाला क्या कहलाएगा? बहुत ही बढ़िया सवाल है, छपने वाला क्वेश्चन है, ज्यादातर एग्जाम में आएगा क्वेश्चन ऐसा बच्चों। देखिए हमारा क्या हो जाएगा बाबू, स्पर्धा, क्या हो जाएगा, स्पर्धा, यानी कि उससे आगे चलना नहीं, उससे हम लोग सीख मिलना, वो हमारा क्या स्पर्धा हो जाएगा, ठीक है, ना कि जलना। किसी व्यक्ति को हुक्म देना कि तुमको ये काम करना है तो करना है, 22 का राइट आंसर क्या हो जाएगा बस देखिए वो हमारा आज्ञा हो जाएगा, नहीं हम तुमको आज्ञा दे रहे हैं कि तुमको ये काम करना है तो करना है, ठीक है ना, हुक्म दे रहे हैं, तो राइट आंसर हमारा हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए। 23 देखिएगा, किसी आलेख, टिप्पणी, कार्यवाही अथवा कथन पर सहमति प्रकट करना, सहमति प्रकट करना my dear students क्या कहलाएगा बच्चों? बहुत ही बढ़िया सवाल है, 23 नंबर क्वेश्चन देखिएगा बाबू, ये हमारा हो जाएगा, जो भी बच्चे हमारे साथ अनुमोदन, क्या हो जाएगा बाबू, अनुमोदन हो जाएगा, ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा, ठीक है ना, क्या हो जाएगा जी, ऑप्शन नंबर ए को टिक कीजिएगा, बिल्कुल आगे बढ़िएगा, क्लियर है। अगला है 24, किसी प्रस्ताव के प्रति सहमति प्रकट करना। अगर हम कोई प्रस्ताव रख रहे हैं, ठीक है ना, अगर कोई प्रस्ताव रख रहे हैं, अगर हम उसमें सहमति हैं, अगर हम उसमें सहमति दे रहे हैं तो हमारा राइट आंसर क्या हो जाएगा बच्चों, सहमति, अनुमति, स्वीकृति, इनमें से कोई नहीं। छाप दीजिएगा बाबू, बहुत ही बढ़िया सवाल है, 24 this right answer. देखिए हमारा हो जाएगा स्वीकृति हो जाएगा, नहीं क्योंकि हमें वहां स्वीकृति मिली है, तो राइट आंसर हमारा हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा बच्चों, ठीक है। अगला सवाल है 25, निषेध, रोक टोक, मनाही, खंडन करने की जो चेष्टा रखता है क्या होता है, प्रतिषेध होगा, निषेध होगा, विरोध होगा, इनमें से कोई नहीं। बाबू चार ऑप्शन है, 25 का जवाब दीजिएगा, हमारा हो जाएगा प्रतिषेध हो जाएगा बच्चों, ठीक है, क्या हो जाएगा बाबू, ऑप्शन नंबर ए हमारा बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। अगला 26 है, किसी मनोकामना की पूर्ति हेतु अपने इष्ट, हाँ, इष्ट देव को प्रसन्न कर दया की याचना करना क्या कहलाता है? <coughs> अगर आपको कोई मनोकामना पूरा हो गया, ठीक है ना, तो जो घर के देवता होते हैं नहीं, हम उन्हें पूजा करते हैं, पूजा करते हैं, याचना करते हैं, अपने इच्छा को प्रकट करते हैं वहां पे, तो हमारा राइट आंसर क्या हो जाएगा बच्चों, 26 का जवाब दीजिएगा, बहुत ही बढ़िया, बहुत बढ़िया, ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा, आराधना हो जाएगा बच्चों, ठीक है ना, हाँ बाबू बहुत बढ़िया, हमारे क्या हो जाएगा, ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा, आराधना करना। 27 है बच्चों, हाँ 27 नंबर सवाल है कि अनिष्ट की उपस्थिति, चलिए हाँ 26, हाँ 27 नंबर क्वेश्चन हमारा कहता है कि अनिष्ट की उपस्थिति या संभावना की मन में उत्पन्न व्याकुलता का भाव क्या कहलाता बच्चों हमारा? तो भय कहलाता, ठीक है ना। ऑप्शन नंबर बी को टिक करेंगे, आगे बढ़ेंगे। 28 देखिएगा, जिसे दंड आदि का भय ना हो, जिसको कोई दंड से भी डर नहीं लगता है, वो क्या कहलाता बच्चों? 28 नंबर क्वेश्चन है, बहुत ही बढ़िया है, उद्दंड होगा बाबू, ठीक है ना। क्या हो जाएगा? उद्दंड हो जाएगा। ऑप्शन नंबर ए बिल्कुल आपका क्लियर हो जाएगा, ठीक है ना। ऑप्शन नंबर ए हमारा राइट आंसर हो जाएगा बच्चों। अगला है 29 नंबर कहता है वह स्थान जहां इलाज किया जाता है, वह स्थान बच्चों जहां इलाज किया जाएगा वहां चिकित्सालय होगा, ठीक है ना बाबू। क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा बच्चों, चिकित्सालय, जिसे हम लोग हॉस्पिटल कहते हैं, नहीं। थर्टी में देखिएगा, किसी कार्य को कर डालने अथवा ना कर डालने पर जिसकी अनु, अनुभूति होती हो क्या कहलाती है बच्चों? प्रा, प्रलाप कहलाएगी, पश्चाताप या खेद या इनमें से कोई नहीं। थर्टी बहुत ही बढ़िया सवाल है, थर्टी नंबर बच्चों। देखिए हमारा हो जाएगा प्रलाप हो जाएगा बाबू, ठीक है ना। क्या हो जाएगा जी? प्रलाप हमारा करेक्ट आंसर हो जाएगा बच्चों। जो बच्चे ऑप्शन नंबर एक को टिक करा है, बहुत बढ़िया, ठीक है। चलिए बाबू हमने थर्टी क्वेश्चन क्लियर किए, थर्टी क्वेश्चन से ज्यादा आपके एग्जाम में नहीं आएगा, ठीक है ना। श्रुति संविधानात्मक से थर्टी क्वेश्चन से ज्यादा नहीं आएगा। I hope आपको अच्छा लगा होगा वीडियो, तो ज्यादा से ज्यादा शेयर कीजिएगा अपने दोस्त जो भी है, अपने ग्रुप सभी के पास में शेयर करना है। तो जाते जाते मैं यही कहूँगा कि बड़े को प्रणाम करना, छोटे को शुभ आशीर्वाद देना और माता पिता का चरण स्पर्श जरूर कीजिएगा। बाय बाय, ठीक है, फिर मिलेंगे अगले वीडियो में बच्चों, बाय बाय।